नमस्कार खबर उत्राखंड देख रहे हैं आप और मैं हूँ आपके साथ जियोती मुख्यमंतरी पुषकर सिंग धामी ने मंगलवार को मुख्यमंतरी कैंप कार्यालई में आदर्श चंपावत के तहट संचालित योजनाओं और प्रस्तावित कारिक्रमों की समिक्षा की उन्होंने जिलाधिकारी चंपावत को निर्देश दिये कि चंपावत सिर्किट हाउस का विस्तारी करण का कारी तेजी से किया जाए वही निर्मान कारी में गुडवत्ता का विश्यस ध्यान रखा जाए इन निर्देशों के साथ ही कई जरूरी दिशान निर्देश भी उन्होंने दी जिला अधिकारी चमपावत नवनीद पांडे ने कहा कि मुख्यमंत्री घोशना के तहट चमपावत में मास्टर प्लान के तहट भूमी चुनहित कर पांच जोन बनाई गए हैं जिसमें स्टेडियम कल्चर थीएटर, गोल्जीू मंदिर परिशर, मल्टी स्टोरी पार्किंग और एप्रोच रोड से सम्मधित कारी योजना बनाई गई है इस आवसर पर सची विनोध कुमार सुमन और जिला प्रशासन चमपावत के अधिकारी भी उपस्तित थे उत्रकंड के मुख्यमंत्री पुषकर सिंग धामी ने लोक निर्मार विभाग के दोरान अधिकारियों को 30 नवंबर तक सडकों को पूर रूप से गढ़ा मुक्त बनाने के निर्देश दिये हैं वहीं आपको बता दें कि सीएम के निर्देश के बाद से लोक निर्मार विभाग के जो अधिकारी हैं वो त्वरित गती से काम करते हुए नजर आए और साथ ही आपको ये भी बता दें कि राजधानी देरादून में 8 और 9 दिसंबर को ग्लोबल इन्वेस्टर समिट का यूजन होना है और इसके तहट सभी तैयारिया फिलाल पूरी की जा रही हैं और पूरे शहर को रंग रोगन करके सजाय जा रहा है और सड़कों को गढ़्धा मुक्त बनाने के लिए मुक्यमद्री पोशकर सिंगामी ने पी डेबलूडी विभाग को ये दिसंडर देश दिये हैं हमने सारी सड़कें कंप्लीट कर ली हैं तो सड़कें हमारी बची ती जो स्मार्ट सिटी की सड़कें हैं इसमें चकराता रोड और इसी रोड तो मेरे द्वारा अभी सुबह एक पूरा राउंड लिया गया है उसका रात में बारिश होने के वैसे चकराता रोड पर काम नहीं हो पाया जागा लेकिन इसी रोड हम लगबख खतम कर चुके थोड़ा सा एक स्ट्रेज बचा है मुझे लगता सौ फिट करी भःज इस पर काम चल गया है तो मेरे दौरा ये कहा गया है कि अभी दिन में काम खबर में वक्त हो चला है एक छोटे से ब्रेक का जल्द हाजिर होंगे देवभूमी उत्तराखंड भारत की आध्यात्मिक, धार्मिक, सांस्कृतिक और एतिहासिक धरोहरों का केंद्र है जिसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के मार्गदर्शन और मुख्यमंत्री पुषकर सिंगधामी जी के नित्रतुने आर्थिक शक्ती के रूप में परिवर्तित करने का संकल्प लिया है देश की राधानी दिल्ली के पास होने की वज़े से उत्तराखंड निवेशकों के लिए एक पसंदीदा डेस्टिनेशन के रूप में उबरा है निवेश की असीमित संभावनाओं को साथ लिए तीस से अधिक इन्वेश्टर फ्रेंडली नीतियां, सिंगल विंडो सिस्टम, सस्ती बिजली, यहां की स्किल्द मैंड पावर और बेहतर कानून विवस्था दुनिया भर के निवेशकों को आकरशित करने के लिए तयार है उत्तरा घंड को सम्रिध और सरवत्तम बनाने के लिए सरकार द्वारा आठ और नो दिसमबर दो हसार तेज को हो रही ग्लोबल इन्वेस्टर समिट के माध्यम से इंड़स्ट्री, टूरिज्म, पावर, एजुकेशन, आयुष एंड वेलनेस, हल्थ केर, लोजिस्टिक्स, एग्रिकल्चर एंड हाटी कल्चर, आईटी स्टार्टप्स, सिविल एविएशन, इंफ्रास्ट्रेक्चर और हाउजिंग जैसे शेत्रों में धाई लाग करोड रुपे के निवेश का लक्ष रखा गया है। और गवर्मेंट टू बिजनिस बैठकों की भी मिजबानी कर रहा है। भारत में उत्तराखंड राज्य, वैश्ट इस्तर पर अबार सम्भावनाओं के लिए अपने निवेशकों का स्वागत करनी के लिए तत्पर है। ये नए भारत का नया उत्तराखंड है, जिसने विक और सम्रिद्री का रास्ता चुना है। देश्टीनिशन उत्तराखंड ग्लोबल इन्वेस्टर समिट 2023, पीस टू प्रोस्पेरिटी। ब्रेक के बाद एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का, चलिए खबरों में आगे बढ़ेंगे। वहीं उत्राखंड कॉंग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष करन माहरा ने सरकार के दावों पर सवाल खड़े किये है। उन्होंने कहा है कि सरकार जोर शोर से जितना प्रचार और प्रचार कर रही है उसका कोई खास असर नहीं होने वाला है। साथे उन्होंने कहा कि 2018 में भी त्रवेन सिंगरावत सरकार के दौरान इन्वेस्टर समिट किया गया था और उसको भी काफी प्रचारित किया गया था। लेकिन धरातर पर कुछ भी निकल कर सामने नहीं आया। वहीं कॉंग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष ने प्रदेश सरकार की तमाम कमियों को इंगित किया और उस पर सवाल भी उठाए। कि मेरे थे उनका उत्तर ना तो अभी तबुक्षी मंतरी ने दिया ना इनके प्रवक्ताव ने दिया। मेकेंजी ग्रूप कौन है। ब्लैक्लिस्टेट कंपनी अमेरिका को उसकी लाइगा थाई लाक रुपया प्रकी एक दिन के साफ्चा बुक्तान कर रहे हैं। कितने कदम आगे बड़ी वो भी इद्वेस्टमेंट के लिए लाइगी थी। पंडित नारांदर टिवारी ने एक सॉलिड बेस दिया। जिसमें सिटकुलों की स्टापना की यहां और रुदम सिंदेगरमा। जितने उध्योग आए जितनी इंवेस्टमेंट रही थी उसका से कितनी बची है कितने उध्योग यहां से चले गए और गए तो उनके कारण क्या है। तीसरा ऐसी कंपनी से करा लंदन जाकी क्यों क्या गया जो अलड़ी उट्रगन में काम कर रही है। क्यलकटा बेस कंपनी है गाजियाबाद में उसका हैड़ ऑफेस है। वह यहां उल्हें काम कर चुकिया है। संपरकनों से यही है में वीपी में वागती है। चौथा कि जो विजली के आवशक्ता होती है। law and order की आवशक्ता होती है। सबके दुरस्तों से आवशक्ता होती है। वहीं Global Investors Summit को लेकर के उत्राखण में तयारियां जोर सोर पर है। इसी समिक्षा हैं इसकी जो समिक्षा हैं वो खुद मुख्यमंत्री पुशकर सिंग्धामी लगातार कर रहे हैं। वहीं देहरादून की जिलाधिकारी सोनिका मेरा ने बताया की FRI परिशर में इसको लेकर तयारिया लगातार चल रही हैं। और 8 और 9 दिसंबर को इन्वेस्टर समिट समेथ देहरादून में FRI भी प्रस्तावित है। साथ ही आपको बता दे कि जिलाधिकारी ने बताया कि 50 से ज्यादा देशों के प्रतिनिधी इस समिट में शामिल होने के लिए आसर रहे हैं। वहीं जिलाप्रशासन और पुलिस लगातार इसकी तयारिया कर रही है। साथ ही आपको बता दे कि इन में शामिल होने के लिए प्रधान मत्री नरिंद मोधी भी आ सकते हैं जिसको लेकर के SPG भी लगातार FRI में सुरक्षा विवस्थाओं का जाइजा ले रही है सभी चल रहे हैं FRI क्योंकि साइट है वहाँ भी इवेंट मैनेजमेंट कमिटी कंपनी ने अपने कारे शुरू कर दी हैं और फाइनल स्टेजिस में साथ ही शहर में ट्राफिक और कानून विवस्थाओं बनाये रखने पर पूरा फोकस है वहीं आपको बता दे कि इन्वेस्टर समिट में पिएम नरेंद्र मूदी बतार मुख्य अतिथी शामिल हो सकते हैं देरादून के FRI परिशर में यह आयोजन होना है यहां व्यापक स्तर पर तयारिया भी चल रही है वहीं सुरक्षा विवस्था की समख्षा के लिए SPG भी दून पहुँच गई है साथ ही SPG मंज के आसपास के इलाके में समिच्षा के बाद से सुरक्षा इंतजामात कराएगी वहीं आयोजन के दिन यह स्थान SPG घेरे में रहेगा समिट को लेकर पुरी तयारिया पुलिस प्रसाशन कर रहा है और काफी सारी आपने देखा होगा वहस्था मनाई जा रही है और खासकर जो टेंप्रेरी जो अतिक्रमण है खासकर रूट में या कहीं पर वियस्थे होंगे उसको हटाए भी जाएगा और साफ सफाई की वहस् सब्सक्राइब करते गई है खाबरों में वक्त हो चला है एक छोटे से ब्रेक का जल्द हैसिर होंगे इकीसवी सताथी का है तीसरा दसक ये उत्तराखंड का दसक है मेरे शब्द लिख के रखिये दीवभूमी उत्तराखंड भारत की आध्यात्मिक, धार्मिक, सांस्कृतिक और एतिहासिक धरोहरों का केंद्र है जिसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के मार्गदर्शन और मुख्यमंत्री पुषकर सिंगधामी जी के नित्रतुने आर्थिक शक्ती के रूप में परिवर्तित करने का संकल्प लिया है देश की राजधानी दिल्ली के पास होने की वज़े से उत्तराखंड निवेशकों के लिए एक पसंदीदा डेस्टिनेशन के रूप में उबरा है निवेश की असीमित संभावनाओं को साथ लिए तीस से अधिक इन्वेश्टर फ्रेंडली नीतियां, सिंगल फिंटो सिस्टम, सस्ती बिजली, यहां की स्केल्ट मैंड पावर और बेहतर कानून वे रस्था दुनिया भार के निवेशकों को आकरशित करने के लिए तयार ह उत्तरा घंड को सम्रिध और सरवत्तम बनाने के लिए सरकार द्वारा आठ और 9 दिसमबर 2023 को हो रही ग्लोबल इन्वेस्टर समिट के माध्यम से इंडस्ट्री, टूरिज्म, पावर, एजुकेशन, आयुष एंड वेलनेस, हेल्थ केर, लोजिस्टिक्स, अग्रिकल्चर एंड हाटी कल्चर, आईटी स्टार्टप्स, सिविल एविएशन, इंफ्रास्ट्रेक्चर और हाउसिंग जैसे शेत्रों में धाय लाग करोड रुपे के निवेश का लक्ष रखा गया है। इजनिस बैठकों की भी मिजबानी कर रहा है। भारत में उत्तराखंड राज्य वैश्ट इस्तर पर अबाल संभावनाओं के लिए अपने निवेशकों का स्वागत करनी के लिए तक पर है। ये नए भारत का नया उत्तराखंड है जिसने विकास और सम्रद्धी का रास्त अचना है। देश्टिनीशन उत्तराखंड ग्लोबल इन्वेस्टर समिट 2023 पीस टू प्रोस्पेरिटी। ब्रेक के बाद एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का चलिए खबरों में आगे बढ़ेंगे। प्रेक के बाद ने उत्तराखंड सरकार के कैबिनेट मंतरी सत्पाल महराज ने कहा कि जो तीनों राज्यों में चुनाओं हम जीते हैं इसका श्रेय प्रधान मंतरी मोदी को जाता है। जो है ये मानने हमारे यशश्वी प्रधान मंतरी जी को जाता है, कारेकरताओं को जाता है, नडड़ा जी को जाता है, अमद्शा जी को जाता है। और सभी ने मिलकर के काम किया, मुझे 36 जाने का मौका मिला, सरगुजा, रायपूर, वहां की जो विधान समाएं थी, और 14 जो छेतर थे, वहां में जाकर के 12 हम जिता करके आए। तो माने देखा, एक लहर चल रही थी, और कांग्रेस के अंदर अंतरदुन्द था, मुखमंत्रियों के लडाई हो रही थी, एक व्यक्ति दूसरे मुखमंत्री को हराने में लगा था, दूसरा पहले वाले को हराने में लगा था, तो अंतरदुन्द के कारण जो है, और लोगों को उच्छी तो नहीं लगा। जन्पद उधम सिंग नगर में खटीमा के उप जिलाधिकारी रविन सिंग बेश्ट नगर पाली का परिशतक के प्रशाशक बनने के बाद से एक्टिव मौड में निजरा रही हैं। उपजिला अधिकारी होने के बार के नाती खटीमा की सारी समस्याओं को काफी बारिकी से समझने के बाद त्वरित कारवाई करने के निर्देश भी मौके से देते हुए निजराये। उन्होंने सकत आदेश देते हुए कहा कि सडकों पर अतिक्रमन बिल्कुल भी बरदास्त नहीं किया जाएगा। वहीं अतिक्रमन के कारण बीमार लोगों को अस्पताल और बच्चों को स्कूल जाने में बहुत देकते होती हैं। जिसके बाद जल से जल अतिक्रमन हटाने का आदेश दिया गया। अगर दिये गये समय सिमा के अंदर सभी अतिक्रमन कारी अपना अतिक्रमन नहीं हटाते तो बल पूर्वक हटा दिया जाएगा। अन्यता हम अपनी कारवाई उसमें करेंगा उसको जवर्दत्ती हटाएगी। इसमें सरकारी गूमिये चाहे वर्ग्चार की दूमियों, चाहे पांच एक की दूमियों या घूड हो हमारे नाले हो इसमें जहां पर यतिक्रमन उसको हटाया जाएगा और जाम किस्तिती जो ह हमारे यहां पर शैर्णर आम तोर पर दीखी जाती है, इसे निजाद बेया है। खाबर में वक्तों चला है एक छोटे से ब्रेक का जल्द हासिर होंगी। देवभूमी उत्तराखंड भारत की आध्यात्मिक, धार्मिक, सांस्कृतिक और एतिहासिक धरोहरों का केंद्र है। जिसे प्रधानमंत्री नरेंदर मोधी जी के मार्गदर्शन और मुख्यमंत्री पुषकर सिंगधामी जी के नित्रतुने आर्थिक शक्ती के रोप में परिवर्तित करने का संकल्प लिया है। देश की राजधानी दिल्ली के पास होने की वज़े से उत्तराखंड निवेशकों के लिए एक पसंदीदा डेस्टिनेशन के रूप में उबरा है। निवेश की असीमित संभावनाओं को साथ लिए तीस से अधिक इन्वेश्टर फ्रेंडली नीदियां, सिंगल विंडो सिस्टम, सस्ती बिजली, यहां की स्केल्ड मैंपावर और बेहतर कानून विवस्था दुनिया भर के निवेशकों को आकरशित करने के लिए तयार उत्तरा घंड को सम्रिध और सरवत्तम बनाने के लिए सरकार द्वारा आठ और नौ दिसमबर 2023 को हो रही ग्लोबल इन्वेस्टर समिट के माध्यम से इंडस्ट्री, टूरिज्म, पावर, एजुकेशन, आयुष एंड वेलनेस, हेल्थ केर, लोजिस्टिक्स, इन्वेस्टर एंड हार्टी कल्चर, आईटी स्टार्टप्स, सिविल एविएशन, इंफ्रास्ट्रेक्चर और हाउजिंग जैसे शेत्रों में धाय लाग करोड रुपे के निवेश का लक्ष रखा गया है। बिजनिस बैठकों की भी मिजबानी कर रहा है। भारत में उत्तराखंड राज्य, वैश्विक इस्तर पर अबार्च अम्हाउनों के लिए अपने निवेशकों का स्वागत करनी के लिए तत पर है। ये नए भारत का नया उत्तराखंड है, जिसमें विकास और सम्रिद्ध का रास्ता चुना है। डेश्टिनिशन उत्तराखंड ग्लोबल इंवेस्टर समिट 2023 पीस्टू प्रॉस्पेरिटी। रेके बादे बार फिर से स्वागत है आप सभी का चले खबरों में आगे बढ़ेंगे। पाइब स्टार एक भट्टा है जो हरपाल सिंग चौकिदार का काम करते थे, जिनका शव मिला था गटना का संग्यान लेते हुए टीमों का गठन किया गया। जिसमें पता चला कि हरपाल सिंग नाम का जो व्यक्ति था, उसके साथ सतीश कुमार नाम के व्यक्ति को देखा गया था। जो मृतक और सतीश भट्टे पर एक साथ काम करते थे और रात में शराप पी कर, इनके आपस में पत्नी वह पुत्री टिकाटे पणी पर कुछ विवाद हुआ। और उस दोरान हरपाल सिंग की मौत हो गई और डर के कारण सतीश ने ईड़ भट्टे में फावड से गठा बनाया और उसमें उसे दबा दिया, जिसमें आरोपी ने न केवल उसको मारा बलकी साक्ष चुपाने का प्रयास्ति किया, जिसमें सतीश कुमार की सनलिप्तिता पा अगर पाद ने जिसमें इनके दोरा यह बता लिया कि इनके पिटाजी जो अर्बाल सिंगी थे जिसमें पाइश चार की बत्ते पर काम चरते थे और साध में एक गड़ती इसका नाम सपीश कुमार था वही काम गणता लाश्ता इंके पिटाजी वहीं ने के तादी इसमें और बाद में इनकी जो जिन बादी ती पूलिटी के अंदर मिली थी इसमें कुछ इनके पाइट बादी को भी करें दिक रहा देते हैं सूरिकांद धस्माना ने कहा कि चारधाम परियोजना पर जितनी भी टरनल का काम चल रहा है उन सब ही की जाच होनी चाहिए जितनी भी टनलींग हो रही है जितनी स्वरंगे बन रही है उनका सेफ्टी ऑडिट होना चाहिए चाहिए वो चाहिए वो जल्विद्ध परियोज्णाओं का हो और चाहिए रिशिकेश करप्यार रेल मारका हो राज के अंधर आपड़वलद्म का तंत्र बिल्कुल फटरी से उतरा हो आएं कोई आपड़वलड़वस की हमारे पास इसमें इंतीजान नहीं है यह दोनों कर दो है हमारे प्रोदेश केंदर राजी की सरकार को केंद्र की सरकार को मेवीद्याः कोंग्रस की वागए कि देवभूमी उत्तराखंड भारत की आध्यात्मिक, धार्मिक, सांस्कृतिक और एतिहासिक धरोहरों का केंद्र है जिसे प्रधानमंत्री नरेंदर मोधी जी के मार्गदर्शन और मुख्यमंत्री पुषकर सिंधामी जी के नित्रतुने आर्थिक शक्ती के रूप में परिवर्तित करने का संकल्प लिया है देश की राजधानी दिल्ली के पास होने की वज़े से उत्तरा खंड निवेशकों के लिए एक पसंदीदा डेस्टिनिशन के रूप में उबरा है निवेश की असीमित संभावनाओं को साथ लिए तीस से अधिक इन्वेश्टर फ्रेंडली नीतियां, सिंगल विंडो सिस्टम, सस्ती बिजली, यहां की स्केल्ड मैन पावर और बेहतर कानून वे रस्था दुनिया भर के निवेशकों को आकरशित करने के लिए तैयार है जोजिस्टिक्स, अग्रिकल्चर एंड हार्टी कल्चर, आईटी स्टार्टप्स, सिविल एविएशन, इंफ्रास्ट्रेक्चर और हाउसिंग जैसे शेत्रों में धाई लाग करोड रुपेई के निवेश का लक्ष रखा गया है ये निवेशक शिकर सम्मिलन, दुनिया भर के व्यावसाईट प्रतिन धिमंडलों, कारकोरेक्ट लीडर्स, सिक्षाविदों और गवर्मेंट लीडर्शिप के लिए एक विशाल मंच है जहां से उत्तराखंड राज्य में सही, सार्थर और महतुपूर निवेश होंगे ग्लोबल इन्वेशक समिट अपने निवेशकों के लिए बिजनेस टू बिजनेस और गवर्मेंट टू बिजनेस बैठकों की भी मिजबानी कर रहा है भारत में उत्तराखंड राज्य वैशुट इस्तर पर अबार्च अंभावनाओं के लिए अपने निवेशकों का स्वागत करनी के लिए तत्पर है ये नए भारत का नया उत्तराखंड है जिसने विकास और सम्रद्धी का रास्ता चुना है देश्टिनिशन उत्तराखंड ग्लोबल इन्वेस्टर समिट 2023 पीस्टू प्रोस्पेरिटी की उपस्थिती में बैठक कायो जन किया गया समीटे की बैठक में पिछली कारवाई पर विस्तार से चर्चा की गई और कारियों के समिक्षा भी की गई लंबित कारियों को जल्द पूरा करने का समय सीमा भी निर्धारित करने के साथ ही निर्देश भी दिये गए वहीं बैठक में विद्युद विभाग, स्वास्त विभाग, लोक निर्मार विभाग, पेजल, जल संसान और अन्य कर्मचारी भी मौजूद रहे जिन्होंने अपने विभागों से संबंधित जन कल्यानकारी योजनाओं और सुविधाओं के जानकारी लोगों को दी वैठक का संचालन सहायक खर्ण विकास अधिकारी धर्मेन सिंग करन्यालने किया आज हमारे सेफल पंचार खड़ी मागी बैठक थी इसका एजिंडा हमने पूरू महीं जारी कर दिया था पंदरी में पूरू और इसमें सभी गवागों को बलाएंगे हैं सभी ब्लाइंड डिबाडमेंट्स और इतने भी समयसे हैं रहती हैं जल जीवन में समयसे हैं घ्राजी वागों की विजले पानी आज अर्प्राण दृवागों की ब्लाएंगे हैं और अभी हमारे बैठक की जो चंचा चलिए उसका प्लोक से जो है विजुजवाय की समयसे आए क्टूर्च माधि जो कोटी रवायग की समस्या है और हमारे पृषिति विज्ञान। बाविबात सभी रचाशा हु़ने जल जीवन विसकेदें काकी समस्या रोकुपर आईगे हैं। कि इस बैठक में सबसे एक बात यह रही कि इसमें कुछ विभाग नहीं पहुंचे उन पर सकते सकत कारवाई की जाएगी जिसे की आने वाली बैठक पर बूलोग यहां पहुंचे में समस्या यहां पर प्वडी शरक से लेकर दस क्रोड का बजट सरकात वारा हमारे शेतर में दिया जा रहा है उस बजट से शेतर की शरकों में सुधार किया जाएगा कवार जड़ा मुख्ष की ज़ समस्या है माझा मुक्य मंत्री जी द्वारा मुख्ष की भी बात के ऐगा हुए हूए उसपे भी समस्या कोड़ों काफी चर्चा हुई और हंगामा भी हुआ में सबस्या पेजल की पेजल तवारा जगे-जगे टेंक्टियों की खुदाई हो रही है उसमें गड़्डा मुपते तर्फी स्कीम चल रही है मगरें उनकी वज़े से जटे काफी पड़ रहे हैं लाइने विशाई जा रही है उसमें एक एक मेंटर घहरी खाईयां पड़ रही है बारिस होती है तो कीचर होता है गाम के लोग बहुत ज्यादा परशांत है खबर उद्राखंड देख रहे हैं आप उद्राखंड के खबरों में फिलाल इतना ही नमस्कार